चार महीने से साइट बंद होने के कारण परदेश भर में रुका राशन कार्ड से संबंदित कार्या लोगों को उठानी पड़ रही है परिशानी विभाग के अधिकारी बोले 26 फरवरी को साइट हुई थी बंद कहा राशन कार्ड को फैमली आईडी से जोडने के लिए अपडेट है तो बंद की गई थी साइट परदेश सरकार द्वारा नागरिकों के दफतर से संबंदित कार्या जल्द हो इसके लिए ओनलाइन सिस्टम शुरू किया गया जो कि कई विभागों में कारगर भी साबित हुआ है लेकिन खादया पूर्तिया मामले में विभाग को लगता है कि अपने भोगताओं को दी जाने वाली ओनलाइन सुविधाओं के प्रती सजग नहीं है यह हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इस विभाग से सम्मंदित राशन कारड अपडेट करने की साइट पिछले चार महीने से बंद पड़ी है एसे में नाय तो नया राशन कारड बंद पा रहा है और नहीं अपडेट का कोई कार्या हो पा रहा है जिससे लोगों को भारी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है रादोर सहाय का खादया पूर्ती विभाग का रेले में अपने राशनकारड में नाम अपडेट करवाने आए गाउन बसंतपुरा के उमाकान ने बताया क्यों अपने राशनकारड में नाम जुड़ाने के लिए कई बार विभाग के चक्क्र काड़ चुका है लेकिन हर बार साइट ने चलने का हवाला दिया जा रहा है अब पैतनी के साधिए तो उसके लिए आयते के नाब stool आई तो उसके लिली आयते कि तो यहां पतलilty वहीं इस बारे में सहायक खाद्या पूर्तिव भाग रादोर के निरिक्षक रोशनलाल सैनी ने बताया कि साइड 26 फरवरी से बंध है उन्होंने भी कहा साइड बंध होने के कारण काफी लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है इस ज़ी एडियर इसको राशनकादistor रहां .. असमfill can you. इस फ़्व्दि फरवरी को शेयड बंध होने के बाद आज तक शेयड बंध ह overwhelm ऑब्लू परवलक्न काट सकते ह्पहल प्रविक आती है दुक्तर में चक्र लगाते हैं लोग गुष्सा भी होते हैं बोलते हैं समझाना बड़ा मुश्कल होगा है कि लंबा टाम निकल गया इसे लिए लोगों धरी संझाते हैं कोई बात निश्चे से लेको पर अपर प्रश्चे पता है जी भी साइड बंदा सारे रादोर से लाजपत राइकी रिपोर्ट